उत्तरपिर्देस सरकार ने शनिवार को प्रात्मिक और उच्छ प्रात्मिक विद्यालों में पढ़ने वाले चात्रों को यूनिफॉर्म और बैक खरीदने के लिए चात्रों के परिजनों के खाते में 11-1100 रुपय ट्रांसफर किया इस यूजना से राज के लगभग 1,80,000,000,000 रुपय थोएं वहीं इसमें जनपत के 1,20,168,000,000 रुपय थोएं इन चात्रों के अभिभावकों के खाते में पैसे का सीधे ट्रांसफर किया गया आपको बता दे कि कक्षा 1-8 तक के स्कूलों में पढ़ने वाले चात्रों को मिलने वाली सुविधाओं का पैसा उनके अभिभावकों के खाते में जीबीची के माध्यम से भेजा गया इसमें स्कूल बैग, यूनिफॉर्म, जूते मोजे, स्वेटर खरीदने के लिए प्रतेक चात्र के परिवार के सदस्यों के खाते में 11-1100 रुपे भेजे गया बता दे कि उत्तर प्रदेश के प्रात्मिक और उच्प्रात्मिक विध्यालों में करीब एक करोड असी लाख बच्चे पढ़ते हैं इन बच्चों को हर साल दो जोडी यूनिफॉर्म, एक स्कूल बैग, एक स्वेटर, एक जोडी जूते और दो जोडी जुराब दिये जाते हैं प्रदेश में योगी सरकार ने ही जूते मोजे स्वेटर बाटना शुरू किया था इसमें से दो यूनिफॉर्म के लिए 600 रुपए, स्वेटर के लिए 200 रुपए और बैग वा जूते मोजे के लिए 200 रुपए से 300 रुपए प्रती छात्र का बजट है यानि सरकार एक बच्चे पर करीब 1100 रुपए का बजट खर्च करती है जन्पद में प्रदेश की योगी सरकार ने 1,20,168 चात्रों के अभिभावकों के खाते में 1100 के हिसाब से कुल 13,21,84,800 रुपए ट्रांसफर किये हैं पुरे प्रदेश में भाई बेहन के टूट प्रेम का यह त्योहार उलास के साथ मनाया जा रहा है इस त्योहार के सुग अवसर पर उत्तर प्रदेश की संपूर्ण सिक्षा विवस्था बिसेश कर बेसिक सिक्षा को आमूल चूल सुरूप प्रदान करने वाले बेसिक सिक्षा का काया कल्प जिनके मार्ग दर्शन और नेटरत्यु में हुआ है ऐसे हमारे प्रदेश के स्फ्थी मुख्यमंत्री अधने स्योगी आधितनाज जी का आज इस त्योहार के अवसर पर प्रदेश के एक करोड असी लाग शात्र शात्राओं को भाई बेद्नों को डेवीटी के रूप में एक सांधार उपहर देने के लिए मैं बेसिक सिच्चा विभाग के और से हर दिक आभार पकट करता हूँ, स्वालित करता हूँ, पविलिनन करता हूँ माननी मुख्यमंत्री जी के मार्क दर्शन और नेत्रत में बेसिक सिच्चा विभाग ने नित नई उचाईयां चुए और इसी का परिडाम है कि 2017-18 में जहां हम मार्क सरकार के स्कूली सिच्चा विभाग के और फार्टमेंस ग्रेडिंग इंडेक्स में पांचमें पायदान पर थे, आज बरतमान समय में हम पहले पायदान पर हैं चाहे वो लगबग सवाल आप सिच्चकों की नियुक्ति करके उत्तर परदेश के मिशन रोजगार के अंतरगर परदेश के इवाओं को रोजगार देते हुए गाओं गरीब मज़ूर किसान के बच्चे जिन परिशदिय स्कूलों में पढ़ते हैं उन बच्चियों को भी गुडवत्तापूर सिच्चा उपलब्द कराने का कारे हो चाहे आपरिशन काया कल्प के अंतरगर प्रदेश के एक लाग तैंतिस हजार से अधिक विद्यालेओं की अवस्थापना सुविधाओं के विस्तार और विकास का मामला हो चाहे स्वयम मानिय मुख्यमंत्री जी सुरू किये गए अप्रेश 2018 के स्कूल चलो अवियान के कारण जहां एक तरफ 2017 में योगी सरकार आने से पहले परिशदिये स्कूलों से बच्चों का पलायन हो रहा था लोग छोटे छोटे निजी विद्यालों में अपने बच्चों का प्रवेश करा रहे थे आज इस सरका अवली का अउसर है बाई दूच का अउसर है कि इस अउसर कर मैं मानिय मुक्त मंद्री जी से हनुरूत करूंगा कि यह सांदार उपहार प्रदेश के करोणों परिवारों के सात्र सात्राओं को अपने कर्वारों से तदाए बेसिक सिक्सा परिस्ट के एक करोड़ असी लाग से थिक बालक वाली काउं के यूनिफॉर्म बैक बोक्स सूथ स्वेटर आदे के लिए प्रदेश सारकर के सरसासंद और अप्लब्द कराई जाने वाली शुरुधा को डीबीटी के माद्यम से पूरी धंडासी उन बालक और बालिकाउं के माता पिता या लेगल अविभावक तक पहुँचाने के आज के सकरक्रम में पस्तित प्रदेश सरकार में बेसिक शिक्सा विभावक के मंत्री डॉक्टर सतीस दिवेरी जी विभावक के प्रमुक्षच्यू दीपक कुमार जी आज की इस कारिक्रम में विशेश रुप से उपस्तित मुख्यमंत्री काड़ाले में प्रमुक्षच्यू से एस्वी कुरियर जी अपर मुक्षच्यू सुचना से नूनीज सेहल जी प्रमुक्षच्यू मुक्षच्यमंत्री काड़ाले सिंजे प्रसाज जी बेसिक सिक्सा विभाग की सची और महानिदेशक समेट सभी अधिकारी गण और आज के इस कारिकर्म में आमारे साथ सीधे जुड़े ही बेसिक सिक्सा विभाग से जुड़े ही सभी अधिकारी गण सभी प्रधानाचार्य और अध्यापगण प्रदेश सरकार के द्वारा एक करोड असी लाग बच्चों के लिए आज के सुविधा उनके जीवन में एक नया प्रकास देने का एक अभियान है प्रदेश सरकार इस बात को लेकर के पहले दिन से ही प्रतिवद रही है कि हम तक्नीक का उप्योग करके रश्टाचार मुक्त बिवस्था देंगे और आजनी प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में साड़े चार वर्सों से लगातार इस लक्स को प्राप्त करने की दिसामें और एक प्रियास हुए है उसमें सफलता भी प्राप्त हुई मुझे आद है 2017 में मार्च 2017 में जब प्रधेश में हमारी सरकार ने बागडूर समाला था तब प्रधेश के अंदर बेसिक शिक्सा परिशत की स्थित्यतिन्त ही जरजर और खराप थी तमाम बिद्याले बंदे के एक गार पर जा चुके थे काफी बड़े पैमाने पर शिक्सकों की रिक्त पद विवस्पा को चुनौती दे रहे थे और इन बिद्यालेों में अपने बच्चे को प्रवेश करानी के वजाए है हाई वहावक इस बात पर जोड़ देने के लिए पर था कि अगर इन बच्चों को वह अनित्र कहीं अपने बच्चों को अपने पालियों को कहीं नित्र परवेश कराएगा तो उसको उसमें ज्यादा फाइदा नजर आता था सुविधा नजर आती थी और बच्चों के भोश से ज़्यादा उजर दिखाई देता था लेकिन विभाग ने उसके बाद सासन की मंसा के अनुरूप इस कारे योजना पर कारे करना प्रारम्ब किया उसमें तक्नीक का भी उप्योग किया गया टीम वर्क का भी प्रेणाम है लेकिन नेक नियती और दिड़ इच्छा सकती भी उसमें परलक्सित होता है जोलाए 2017 में हम लोगोंने स्कूल चलो अभिहान चलाया था मुझे याद है लखनों के ही कुक्रेल चेतर में जब बन महद्सो के कारे करम में में गया था थो उसी समय हम लोगोंने स्कूल चलो अभिहान का भी सुभारंद किया था और यहनवारी किया गया था कि अगले पंद्रह दिनों तक हर एक बेशिक शिक्सा परिशा से जुड़ा भाब, प्रधानाचार्य, शिक्सगण, उन सभी अभिहावकों के साथ संपर्ग करेगा जिनके बच्चे परिशदिय विद्यालियों में प्रवेश के लिए उपलग दो हों लेकिन वे किन ही कारणों से प्रवेश नहीं करा पा रहे थे और उस समय कटनाई हमारे सामने देखने को मिली थे कि बहुत सारे बच्चे इसलिए प्रवेश नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उनके पास से निफॉम नहीं थी आधी से दिक बच्चे ऐसे थे जिनके पास पैरों में पहनने के लिए जोते मुझे नहीं थे तो प्रदेश सरकार ने उसी समय तैक किया कि हम प्रदेश सरकार के बेसिक सिक्सा परिशत में दो कारिक्रम हम लोगों ने तदकाल प्रारम के थे एक आपरेशन काया कल्प जिसमें जन प्रतनिधियों, परिसिदियर, बेसिक सिक्सा परिशत से जुड़े भे और सिक्सा विवाग से जुड़े भे रिकारियों, प्रसासनिक और पलिस अदिकारियों और जन सहियोग से एक एक विद्धियाले को गोद लेकर के उनमें वनियादी सुभधां उपलब्द करवाएंगे विद्धियाले के पुनर्मान के साथ ही विद्धियाले में बालक-मालकाओं के लिए ट्रालेट हो, सोद्यपेजल की विवस्ता हो अच्छी फ्लोरिंग हो, स्मार्ड कलासेज हो इन सबसे अच्छा दित करने का कारी किया गया और आज मुझे प्रसंता है कि लगभग एक लाग साथ हजार के असपास जो बेसिक सिक्सा परिश्ट के विद्याले हैं उनमें से एक लाग पैंटीस हजार सिधिक विद्याले हो मैंने केवल ये सुब्ध हैं आच्छा दित हुई बलकि उन विद्याले हो में बहुत सारी जगे राजोस्व विभाग और पंचायती राज विभाग के मात्यम से खेल का मैदान और ओपंचिंप भी पपन चुके है पेसिक सिक्सा परिश्ट के अधिकतर विद्याले हो में बौंडरिवाल का भी निर्मान हो चुका है इसके साथ ही विकर्ट साड़े चार वरसों से हर बच्चे को दो योनिफॉम बैग बुक्स उपलब्द करवाने की कारवाई तो सफलता पुरुवक हुई बेसिक सिक्सा परिश्ट में अध्यन करने वाले आधे सेदिक बच्चे एथे थे जिनोंने जोते और मोजे स्कूल में प्रवेश लेने के बाद पहनने सीखे हैं और उन बच्चों को प्रदेश सरकार ने शुर्धा उपलब्द करवाई है यही नहीं सरवियों में भी हम इस बात को देखते थे बहुत सारे बच्चे ऐसे थे तो भीशन सीट लहरी में ठंड से चुटूरते थे स्वेटर नहीं होती थी प्रदेश सरकार में निर्णे किया कि हर बच्चे को हम स्वेटर भी उपलब्द करवाएंगे और मुझे प्रसंता है कि आज बेसिक सिक्सा परिशत की बिद्यालियों में हर बच्चे को वरस में दो यूनिफॉर्म बैक बुक्स सोच स्वेटर इस सभी सुख्धाय उपलब्द करवाई जाती है इसकी समय बद्धता को लेकर के और गुनवक्तता को लेकर के सद्वेटर प्रस्न खड़े होते थे और अंततार राज्य सरकार ने तै किया कि हमें एक लाग एक करोड़ असी लाग इन सभी बच्चों को अगर इस धन्दासी को उन परिवारों को इस सौपें और उन परिवारों को अपने पालियों को अच्छी निफोर्म बनवाने बैट बुक्स या सूज स्वेटर खरीदने के लिए उस धन्दासी को उप्योग करने के लिए प्रेदित करें अच्छी स्थिकी हो सकती है और जो ब्रस्ताचार का रोप सिक्सा विभाग पे लगता है या जो अन्या रोप लगते हैं इनसे भी बचा जा सकता है मुझे प्रसंता है कि विभाग ने इस कारवाई को समय बद्ध ढंग से आगे वढ़ाया और आज एक करोड बीस लाग से धिक बच्चों में के पास डीवीटी के माध्यम से ग्यारा सो रुपे परतिछात्र के हिसाब से धंडासी सीधे उनके बैंक खाते में उनके बच्चों के माता पिता या लीगल अईभावक के खाते में सीधे भीजी जा रही है सेज जो बच्चे बच्चे हैं लगभग साट लाग बच्चे इन सभी बच्चों के अईभावकों के भी बैंक अगाउंट के सत्यापन की कारवाई आधार से से लिंक करने की कारवाई यह परचलित है और मुझे विश्वास है कि बहुत सिक्र इस धंडाशी को भी हम उनके बैंक एकाउंट में भेजने में हमें सफलता प्राप्त होगी आज बेसिक शिक्सा परिश्ट के बारे में नजरिया बदला है मुझे याद है जब हम लोगों ने जोलाए 2017 में स्कूल चलो अभ्यान चलाए था तब बेसिक शिक्सा परिश्ट में एक करोड तीस लाग क्या सबस बच्चे उस समय अध्यान बत थे और करोणा काल खंड को छोड़ दें तो 2020 के प्रारंब में ये संख्या बढ़कर के मात्र तीन वर्स में ही एक करोड 81 लाग तक पहुँच गई थी ये संख्या 50 लाग सिधिक बच्चों की बढ़क्तरी मात्र तीन वर्स में यहाँ बेसिक शिक्सा परिश्ट के उन्नियन और प्रगती का एक बहतर प्रदर्सन भी करता है दूसरा बेसिक शिक्सा परिश्ट से जुड़े भी विद्याले या आज कहीं भी आप जाएंगे तो विद्याले देखने को मिलेंगे मुझे अक्सर फिड में जाना होता है मैं देखता हूँ कितना अंतर आया है आज बेसिक शिक्सा परिश्ट के विद्याले अलग दिखाई देते हैं उनका रंगरूंगन उसमें की गई साथ सज्जा वहाँ पर बढ़ रहे बच्चे उनके यूनिफॉर्म से उनकी पैचान कोई भी बच्चा नंगे पैर नहीं जाता है बलकि वह अपनी निर्धारिक यूनिफॉर्म में पैरों में जूते पहन करके स्कूल पहुंसता है साथ साथ उसे समय पर बैक्स और वुक्स उपलब्द करवाने में भी विभाग को काफी हद तक सफलता प्राप्त हुई अब धंडासी सिदे विभावक तक पहुंशने से विश समय से यूनिफॉर्म भी बना पाएंगे जूते मोजे भी खरीद पाएंगे स्वेटर भी खरीद पाएंगे और हर एक उस जो भी उसकी आउसिकता है जो सासन की मनसा है उसके इन रूप और सुविधा उस बैक्ति तक पहुंश पाएगी मुझे लगता है कि तक्नीक नक्योवल भृस्टाचार पर प्रहार करने का एक माद्देम है बलकि बेक्ति के जीवन में ब्यापक प्रिवरतन का भी एक आधार बन सकता है और इस दिसा में हम लोगों ने प्रियास किया है मुझे लगता है कि अंतर विभागे समन्वे के माद्देम से बेसिक सिक्सा परिशत सी जुड़ी भी तमाम प्रकार की सुविधाओं में उन्यन लाए जा सकता है मैंने कुछ विभागों से इस बारे में कहा है कि अच्छा होगा कि हम लोग बेसिक सिक्सा परिशत में अगर हमारा कोई प्रोजेक्ट किसी छेटर विशेश में लागू होता है हमारा प्रिया सोना चाही कि सेसार मत से इस द्योग से हम उस ब्रिशन्पत के या उस भिकासकंण से जुड़े भिड्यालों में स्मार्ड कलास के बारे में बच्चों को प्रेवित करें मैं भी दिपावली के दिन गोरक पुर के बंटांगया गाऊं में गया था चार वरसे पहले तक वहाँ पर कोई बिद्याले नहीं था हम लोगों ने स्वयम एक धार्मिक ट्रस्ट के मात्यम से वहाँ पर औस थाई बिद्याले का संचालन आट-दस वरसों से हम लोग करवा रहे थे लेकिन मैं जब इधर महाँ पर गया तो बहुत अच्छा बेसिक सिक्सा पर्शों में गया तो बेसिक सिक्सा परिशत का बहुत अच्छा विद्याले बन चुका था स्मार्ट कलास थी और वे बच्चे वहाँ पर स्मार्ट कलास के माध्यम से कैसे स्वयम की स्मार्ट होने की कभाई दे रहे थे मैंने स्वेम दिपावली के दिन यहाँ गोरकपुर के एक बंटांग्या गाउं में जाकर के स्वेम देखा है विकतवर्स मझे चित्रकूर जाने का उसर प्राप्त हुआ था वहाँ पर भी मैंने देखा था इंडनायल की मदद से वहाँ पर कई भी द्यालों में स्मार्ट क्लासेश बनी थी यह तकनीक के साथ-साथ उन बच्चों के जीवन में ब्यापक परिवर्तन का एक माध्यम बन सकता है और मुझे लगता है कि हमें इसके लिए और द्योगिक विकास बिभाग के साथ सोक्स मुलग उमद्यम उद्यम बिभाग के साथ या अन्य उन बिभागों के साथ जिनके बड़े प्रोजेक्ट किसी जन्पत में चलना है और वहाँ पर हम लोग बहुत सारे ऐसे कारे कर सकते जो स्मार्ट क्लासेज की निर्वाण में वहाँ योगदान दे सकते हैं दूसरा आदने प्रधानमंत्री जी की अंकंपा से वाराणासी के सेवापरी प्रकासखंड में कन्वर्जन्स के मात्यम से बहतरीन प्रदर्शन करते हुए अच्छे कारे हुए हैं वहाँ के कुछ बेसिक सिक्सा प्रिशत की स्कूलों में जाने का उसर प्राप्त हुआ था मैंने वहाँ पर इस बात को देखा अंगनवाडी केंदर कैसा होना चाहिए बेसिक सिक्सा प्रिशत से जुड़े हैं बिद्ध्यालियों में अलग अलग स्नेडी के बच्चों के लिए किस प्रकार की बियुस्ता होनी चाहिए और उन बच्चों के लिए कैसे हम आसानी से पाठे करम को उनके लिए और अधिकाद एक सरल और सुगम बना सके इसके लिए क्या माध्यम होना चाहिए यहाँ वहाँ पर मुझे देखने का एक आउसर प्रक्त हुआ था मुझे लगता है कि वह एक मॉडल बन सकता है हम इसको हर एक बेकास खंड के अंदर लागू कर सकते हैं इसको और बहतर हमारा प्रयास होना चेक स्वयम में एक प्रतिस्परदा सकारात्मक रूप से आगे बढ़ने की प्रतिस्परदा इस सकारात्मक रूप से आगे बढ़ने का ही पेड़नाम है कि अभी मैं देख रहा था क्योंकि भारत सरकार के द्वारा स्कूली सिक्सा के लिए जो 17-18 में जो लागूस 70 इंडिकेटर्स का जो परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडिक्स थे वह जिसमें उत्तरप्रदेश पहले पीछे हुआ करता था बहुत पीछे हुआ करता था लेकिन 17-18 में लागू हुआ और तीसरे वर्ष उत्तरप्रदेश देश के अंदर नंबर एक परा जाता है यानि जो परिवर्तन हुए है परिवर्तन का परणाम है आप्रेशन काया कल्प है इस्कूल चलो अभिहान है मिशन पेड़ा है या फिर तकनीक का उप्योग करते हुए इस दिसा में जो बहुतर कारे हुए है या फिर मानिता के नाम पर जो धनादोहन होता था आज इसको ऑनलाइन प्रक्रिया के साथ जोड़ने की जो कारवाई हुई है अंग्रेशी माद्यम से भी बच्चों को हम पढ़ाएंगे ये बिवस्ता लागू करना निशुल्ग पाठे पुस्तकों की बितन की कारवाई हो कस्तूर्बा गांधी विद्यालेओं जो प्रदेश के अंदर साड़े 300 से दिक कस्तूर्बा गांधी विद्याले हैं आठवीं कलास से वढ़ा कर उन्हें बारवीं कलास तक करना और सभी प्रकार की सुद्धाओं से अच्छा दित करना सामधा एक जैभागता के माध्यम से जो तमाम अन्यकारे हुए हैं खेलों के बढ़ावा देने के लिए एस प्रिशनल जो आप चनपर प्रदेश के अंदर हैं इन सब में कारवाई करते हुए प्रदेश में डेड़ लाग से दिक सिकस्वकों की भरतियम ने की है 尹िस में से एक लाग चबीष हजार से दिक भरतियां आकेले बेसिक सिक्सा परिशत के अब तक संपन्ने हैं माध्यमिक और उच्च शिक्सा, तक्नाइकी शिक्सा, चगिश्सा सिक्सा जोसा एक सिक्सा इन सभी को ले करके डेड़ लाग से जिक सिक्सकों की भरती बिगत साड़े चार वर्स के अंदर प्रदेश के अंदर अब तक संपन्न ही है और बन्य गाओं में या अन्ने उन छेत्रों में जहां पर सिक्सा एक दूर की पोड़ी नजर आती थी लोगों को लगता है था कि इस सिक्सा हमारे लिए नहीं बनी है लगता है लेकिन आज बेसिक सिक्सा परिशत वहां तक पहुँची है यह बदलते हैं इसमें चाईवा सिक्सकों की भरती की प्रकरिया को पूरी पारदर्सी तरीके से संपन्न करने की करवाई हो या फिर निप्ति की इस प्रकरिया को तेजे के साथ आगे बढ़ाते हैं आज बेसिक सिक्सा परिशत जिस तरीके से आगे बढ़ने का कारे कर रहा है आज का यह कारे करम सासन की योशना का लाप उन सभी यह भावों को तक पहुचाने जो अपने पालियों को बेसिक सिक्सा परिशत की स्कूलों में भेज करके उनके उज्जल वहुश्य के लिए अपने स्तर पर प्रियास करते थे लेकिन उनकी आर्थिक इस्तिति इसमें आड़े आती थी आज बेसिक सिक्सा परिशत ने डिवीटी के माध्यम से उन सभी बच्चों के लिए इस्वज़धा अपलब्द कराई है मैं विश्वास करूंगा कि क्यों हमारी जम्यदारी यहीं पर समाप्त नहीं होती है इन एक करोड बीस लाग बच्चों तक धंडासी पहुँचने के बाद उन बच्चों के लिए यूनिफॉर्म उन बच्चों के लिए स्वेटर, जोते मोजे, बैड बुक्स यह सब ही क्वालिटी के साथ अभावक उसी पर पैसा खर्च करें यह हर बिद्याले के प्रधानाचारे और हर कक्सा के जो क्लास टीचर होंगे उनको इसके साथ जोडने के आउस सकता है कि वे इसको सुनिस्चित करवाएंगे कि बच्चे यूनिफॉर्म में ही स्कूल आएंगे बच्चे स्कूल में आएंगे तो मौर्णिंग असंबली में इस बात को देखने के आउस सकता है कौन बच्चे स्कूल में आ रहे हैं कौन नहीं आ रहे हैं जो नहीं आ रहे हैं उस कक्सा के सिक्सक के द्वारा उस अईभावक से संपर्क करना जो बच्चे उनिफॉर्म में नहीं आ रहे हैं उनके अईभावकों को बैठक बुला करके प्रधाना चारे उनके साथ संबाद बनाए बच्चे स्कूल आते हैं तो नाकून कटे हों बाल बना करके आएं अस्नान करके आएं दांतून करके आएं एक बिवस्ता साब सफाई के परती ना केवल बेटेगब साब सफाई के परती बल्कि कलास में भी बैठने का तरीका किस रूप में होना चाहिए अगर इन बच्चों को इस समय नहीं सिखाएंगे तो आगे चल करके वे सीखने ही पहेंगे इस सभी बेसिक सिक्सा परिषद के स्कूलों में होना चाहिए सामाने जानकरी, सामाने सिस्टाचार, सामाने संसकार इस बेसिक सिक्सा परिषद के स्कूलों के मात्यम से बताई जाने की आओ सकता है और मुझे रगता है कि जो संसकार, जो सिस्टाचार बेसिक सिक्सा परिस्द के इस प्रारम भी पांच वर्स के कारेकाल के दोरान या आठ वर्स के कारेकाल के दोरान परिस्दिय विद्यालियों के माध्यम से इंग बच्चों को दिया जाएगा यही रास्ट की आधार सिला बनने वाली है याद रखना अगर सिक्सा अधूरी है संसकार हीन है सिस्टाचार विहीन है तो आप युमीद नग नहीं कर सकते कि वह अब्यक्ति राष्ट नायक और राष्ट द्रोही के बीच कोई अंतर मैसूस करता है आज अगर कभी कभी इस प्रकार के स्थिति पैगा होती है तो उसका कारण प्रारंबिक समय में अभी भावक के द्वारा सिक्सा के प्रती बाले के प्रती वह रूची न लेने का भी एक कारण हो सकता है और इसलिए मैं चाहूंगा कि उन बच्चों के प्रती अभी से प्रियास करके हम उनको बताएं मौर्निंग असंबली के समय सब बताई जाने क्या हो सकता है क्योंकि अक्सर ये भड़ता हो तभी सुरू होता है जब एक तिको मालूम नहीं होता है कौन देश का मित्र है कौन देश का सत्रू है जब हम एक ही तराजू में मित्र और सत्रू को तोलने लगते हैं राष्ट नायक और राष्ट द्रोही को तोलने लगते हैं तो सवभाई ग्रूप से वहाँ ब्यक्ति की योग्यता पर ही प्रश्न खड़ा कर देता है और बेसिक सिक्सा परिशत के अपने मुझे लगता है कि मारे बेसिक सिक्सा परिशत में प्रदेश के अंदर लगभग 6 लाग के असपास प्रधानाचार्य सिक्सा, सिक्सामित्र अनुदेशक और अन्य प्रकार के हमारे पास जो जो भी इस फिर्ड में कारे करने वाले अपनी सेवा देने वाले मानवाओं हैं इनकी संख्या है ये लोग अगर इस जम्यतारी को उठाएंगे बहुत बड़ा कारे हो सकता है मैं एक बार फिर से भया दूज के उसर पर एक करोड बीस लाग जिन बालक बालिकाओं के लिए और ग्यारा सो रुपे प्रति बालक और बालिकाओं धंडासे आंतरित की जा रही है डीवीटी के माद्यम से उन सभी बच्चों की प्रति उन सभी अभिहाओकों की प्रति मैं हिर्दै से बढ़ाई देता हूँ अपनी सुपकामनाई देता हूँ जो साथ लाग बच्चे बच्चे हैं यथा सेग्र उनको भी इस दंडासे को हम भीजने की कारवाई संपन करेंगी इस विश्वास के साथ बेसिक सिक्सा परीसाथ इस बात को जुरूर दिहान दें कि हम तक्नीक को अधिक सदिक उप्योग करें और बच्चों को भी इसके प्रती लालाईद करें उसको इसके प्रती जाग रूप करें यह संबह है यह उम्ड है इसमें हम एक सही दिसा दे करके नकेवल भृस्ताचार पर प्रहार कर सकते हैं बलकि तक्नीक क्योप्योग के माद्यम से शिक्सा के सरलीकरण और उसकी सुगमता का लाप भी हर एक बच्चे तक पहुंचाने में हम सहीवग दे सकते हैं आज के इस कारिकरण के उसर पर एक बार फिर से मैं उसर ही बालक वालिकों के प्रती अईभावकों के प्रती हिर्दे से मैं बने बदाई देता हूं अपनी सुपकामना भी देता हूं बेशिक सिक्सा परिशत से जड़े भी सभी विभाग के मंत्री विभाग के प्रमुक्ष चिवश सचिव magने देस्ण सभी जो भी परिशत से जड़े भी अरिकारि गण है करमचारी गण है उन सब को इस अविनों परियोग के लिए हिर्दे से धन्यवाद वे देखता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जय है